नमस्कार, मैं हूं रिया और आप देख रहे हैं HS BIHAR. आज हम बिहार के उन चार प्रमुख सीटों की बात करने वाले हैं जहां से पारिवारिक कलह कलेश होने की संभावना थी, लेकिन अब चुनावी दौर में हमने देखा कि ऐसा कुछ देखते हुए नहीं आ रहा है। इसके लिए आज समीकरण करेंगे। हमारे साथ हमारे सीनियर जर्नलिस्ट रंजीत सर हैं और हम पहले आपको इन चारों सीटों से रूबरू करवाने वाले हैं। सबसे पहले Hasanpur, फिर Mahua, Raghopur और Parsa, इन सभी सीटों के बारे में हम बात करेंगे और जो किरदार हैं वो हैं tejashwi yadav, tejpratap यादव, chandrika rai, aishwarya rai और करिश्मा राय। तो सबसे पहला सवाल यही है कि क्यों tejpratap यादव भाग गए Mahua से?
Mahua से क्यों भाग गए? दरअसल ये शुरू से ही चर्चा हो रही थी कि tejpratap यादव के परिवार में जो जंग है वो चुनावी अखाड़े में देखने को मिल सकती है। लेकिन हुआ क्या, जैसे जैसे चुनाव की स्थितियां स्पष्ट हुई, कैंडिडेट स्पष्ट होते गए, तो पता चलने लगा कि यह जंग जिस हिसाब से कहा जा रहा था वो जंग अब फुस साबित होता जा रहा है, यानी दमदार नहीं रहा। मतलब tejpratap यादव तो पहले शायद डर गए थे, उन्हें लगा था कि Mahua पे हमारा खड़ा होना इस बार सही नहीं है, तो इन्होंने कोई सेफ सीट तलाशनी शुरू कर दी थी चुनाव की घोषणा से पहले ही। और ये चर्चा शुरू हो गई थी कि वो समस्तीपुर जिला के Hasanpur विधानसभा सीट पर जाएंगे, जिसका लोकसभा क्षेत्र खगड़िया पड़ता है, वहाँ जाएंगे, वहाँ चुनाव लड़ेंगे। और बात भी सही हुई, वो रांची भी गए थे, अपने पिता Lalu प्रसाद यादव से भी मिले और उन्होंने वहाँ से परमिशन ले लिया और कल उन्हें राबड़ी देवी ने सिंबल भी दे दिया। तो अब इस स्थिति में देखिए, वो Hasanpur तो गए, लेकिन Mahua पे वो भागने का मुख्य कारण था जनता की नाराज़गी और इनकी पत्नी ऐश्वर्या राय का यह अंदेशा कि वो वहाँ पर चुनाव लड़ेंगी तो tejpratap यादव के लिए मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी। chandrika rai इनके ससुर हैं, इन्होंने पूरी तरह से ये कह दिया था कि जहां tejpratap जाएंगे हमारे पार्टी के जो आला कमान कह देंगे वहीं से ऐश्वर्या को हम चुनाव लड़वा देंगे। वो tejashwi yadav के खिलाफ भी बोल रहे थे, क्योंकि tejashwi yadav ने जब इन्हें पार्टी से अलग किया, निकाला, कार्रवाई की, तो ये जो है जदयू में शामिल हुए। इन, इन्होंने यह भी कहा कि जिस पे अनुशासनहीनता की कार्रवाई होनी चाहिए थी वो tejpratap यादव थे, जिन्होंने पार्टी के नियमों के खिलाफ कई बार कुछ किए थे। लोकसभा चुनाव में भी उन्होंने राजद के उम्मीदवार के खिलाफ अपने पसंद के उम्मीदवार खड़े कर दिए थे। तो पार्टी में अनुशासनहीनता tejpratap ने की, वहां पे कार्रवाई नहीं होते हुए पाँच छः सात ऐसे विधायक राजद के थे जिनको पार्टी से निकाल दिया गया। तभी chandrika rai ने कहा था कि जहां तेजस्वी जाएंगे वहां भी ऐश्वर्या लड़ सकती हैं, जहां tejpratap जाएंगे वहां भी ऐश्वर्या लड़ सकती हैं, या chandrika rai वहां पे मुकाबला कर सकते हैं। तो ये पूरा माहौल जब बना तो लगा था कि वाकई इस बार जब चुनाव होगा तो बहुत रगड़ा देखने को मिलेगा कि परिवार की जंग अब जनता तय करेगी कि सब परिवार में विनर कौन है। तो ये स्थिति हो रही थी।
अब यहाँ पे क्या हुआ कि ऐश्वर्या राय वहाँ पे खड़ी नहीं होती हैं, लेकिन tejpratap यादव डर गए।
हम्म, हम्म।
उन्हें लगा कि mahua में जाना हमारा सही नहीं है, उन्होंने Hasanpur का सीट चुना और ऐश्वर्या राय वहाँ गई भी नहीं। जनता भी कह रही थी, जो पब्लिक का मूड हम लोग समझने गए तो वहाँ भी ये पता चला कि tejpratap यादव अपने मन से हटे हैं, लेकिन जब वहाँ आए हैं तो वहाँ काम भी नहीं हुआ। एक बार tejpratap यादव mahua भी गए थे, जहाँ जनता ने उनको घेर लिया था, काफ़ी भयंकर विरोध हुआ tejpratap यादव का। तो tejpratap यादव अब धीरे धीरे राजनीति में परिपक्व होते जा रहे हैं और वो समझ चुके थे कि mahua से खड़ा होना उनके लिए कतई सही नहीं है, वो नुकसानदेह भी हो सकता है।
घातक हो सकता है।
जनता नाराज़ तो है ही, अगर ऐश्वर्या खड़ी हो गई तो पूरी समीकरण जो है गड़बड़ हो जाएगा, हम लोग हार सकते हैं।
तो अभी mahua का समीकरण क्या है? अब कौन राजद से वहां लड़ने वाले हैं?
mahua में देखिए, राजद में बहुत सारे नाम चल रहे थे, लेकिन फाइनली जो है mahua से मुकेश रोशन को ये जिम्मेदारी दी गई है। वो ट्रांसपोर्ट व्यवसायी हैं और वो चुनाव लड़ेंगे। उनके खिलाफ जो है आसमा परवीन होंगी जदयू से, लेकिन आसमा परवीन जो हैं वो भी राजद के नेता जो पूर्व मंत्री भी रहे बिहार सरकार में, इलियास हुसैन, उनकी बेटी हैं, पेशे से डॉक्टर हैं।
हाँ।
तो ये अब इनके खिलाफ चुनाव में उतरेंगे। मतलब राजद के ही उम्मीदवार को जदयू ने वहाँ अपने पाले से खड़ा कर दिया और वहाँ पे मुकेश रोशन जैसे उम्मीदवार को दिए गए हैं। तो ऐसा माना जा रहा है कि मुकेश रोशन कोई दमदार उम्मीदवार नहीं है, ट्रांसपोर्ट व्यवसायी हैं, उनके बारे में कई तरह की धारणाएं बनी हुई हैं, उन पर आरोप भी लगते रहते हैं। तो ऐसे में आसमा परवीन की जो दावेदारी वहाँ पे प्रबल दिखती है। तो mahua सीट tejpratap के छोड़े जाने के बाद से शायद अब यह राजद के कब्जे में जाता हुआ नहीं दिखाई पड़ रहा है।
अब tejpratap यादव ने Hasanpur तक स्विच किया है, तो वहाँ क्या समीकरण है, क्या-क्या हो सकता है और उनके खिलाफ उनके ऑपोजिट में कौन होंगे जदयू से या फिर बाकी जो भी हैं, और किस पार्टी का सबसे ज़्यादा आपको लग रहा है कि इस बार हो सकता है?
Hasanpur की अगर बात कर लें तो Hasanpur में भी ऐसा लग रहा था कि tejpratap के पीछे पीछे ऐश्वर्या राय चल पड़ेंगी, वहाँ भी जाकर वो खड़ी हो सकती हैं। ये शुरू में जो चुनावी माहौल बनता है, हाँ, ये बनाया था कि कहीं भी tejpratap जाए तो पीछा ना छोड़ें।
उनके पिता ने ही ये माहौल बनाया।
हम लोगों ने कई खबरें भी चला दी थी कि tejpratap का पीछा Hasanpur में भी नहीं छोड़ेंगे ऐश्वर्या राय, लेकिन वहाँ पे मामला बदल गया।
हम्म,
Hasanpur में tejpratap यादव ने अपनी सारे समीकरण को देखा, चेक किया, उन्हें लगा कि यादव यहाँ पे हमारा साथ देंगे और यादव बहुल क्षेत्र है, तो tejpratap यादव थोड़े आश्वस्त हो गए थे। लेकिन वहाँ भी मुश्किलें इतनी जो है क्या कहते हैं उसे, बढ़ेंगी ये या हल्की रहेंगी। ये इसलिए हम मैं कह रहा हूँ कि बढ़ेंगी या घटेंगी, क्योंकि यहाँ जो उम्मीदवारी का समीकरण अगर आप देखते हैं वो समीकरण ये बताता है कि tejpratap की राहें आसान नहीं होंगी।
हम्म, हम्म।
वहाँ भी जनता का प्यार मिला, रैली में भीड़ जुटाना, वो तेजस्वी भी कहीं जाते हैं भीड़ जुटता है।
जी।
लेकिन Hasanpur का समीकरण क्या कहता है, 2010 और 15 में राजकुमार राय वहाँ से जदयू से लगातार जीतते रहे और जो रनर अप रहे हैं तो आरजेडी के एक बार एक बार रालोसपा के रहे हैं। तो उम्मीदवार कौन कौन थे आरजेडी के?
हम्म, हम्म, हम्म।
एक जो आप बता रहे थे नाम, सुनील पुष्पम आरजेडी के और विनोद चौधरी आरएलएसपी के।
सुनील पुष्पम,
आरएलएसपी जो है वो अब कहीं की नहीं रही है वो पार्टियां। उपेंद्र कुशवाहा ने अलग अलग गठबंधन बनाने की बात की है, फिर भी ये उम्मीदवार अगर अपने दम पे वहाँ पे वोट लाए थे, रनर अप रहे थे 2015 में, तो इस बार भी वो खड़े होंगे, इसमें कोई हाँ, और ये जब खड़े होते हैं तो समझिए कि ये वोट काटने का काम करेंगे।
बिल्कुल।
वोट किसका काटेंगे ये तो देखने वाली बात हो, क्योंकि महागठबंधन में थे उपेंद्र कुशवाहा, तो महागठबंधन वाला जो समीकरण है, जो वोटर इनको लुभा रहे थे वो वोट कटेगा।
हम्म, हम्म।
उसके बाद सुनील पुष्पम आरजेडी के, क्या इनके समर्थक क्या साथ देंगे? क्योंकि अब एक ट्रेंड जो है वो बदला है। पहले होता था कि अगर आप किसी पार्टी के उम्मीदवार हैं, आपको टिकट नहीं मिला तो आप कहते थे पार्टी का फैसला सर आंखों पर, लेकिन अब समय बदल गया है, अब सीधे दल बदल लेते हैं लोग या बगावत कर देते हैं, निर्दलीय खड़े हो जाते हैं।
सर आप
तो सुनील पुष्पम अगर इनके समर्थक tejpratap को सपोर्ट नहीं करते हैं तो Hasanpur में tejpratap की मुश्किलें बढ़ेंगी, राहें आसान नहीं होंगी। और राजकुमार राय जो लगातार दो बार से जीत रहे हैं, तो उनके लिए जो है इस बार भी रास्ता बेहद आसान होगा।
लेकिन इन दोनों ही जगह पारिवारिक जो होने वाले थे कलेश वो हट चुका है अब यहाँ कुछ
हाँ, पारिवारिक कलह तो ऐसे ही खत्म होता जा रहा है। बस एक हवा बनाया गया था कि जहाँ चलेंगे tejpratap, जहाँ जाएंगे तेजस्वी, पीछे पीछे आएंगे aishwarya rai, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।
aishwarya rai जी। अगला हम चलते हैं Raghopur. Raghopur में tejashwi yadav हमने सुना है कि आरजेडी से वो ही लड़ेंगे, लेकिन वो हिचकिचा रहे थे इसको लेकर।
हम्म, हम्म।
वो क्यों, वहां पे ऐसा क्या है कि Raghopur में भी वो हिचकिचाने लगे?
Raghopur में देखिए सियासी समीकरण कुछ इस तरह का है, यादव बहुल तो है ही, वहाँ पे राजपूतों की भी संख्या ठीक ठाक है। तो वहाँ क्या होता है कि tejashwi yadav को ये लगा कि अगर हम वहाँ से इस बार जो चुनाव लड़ते हैं तो चेतावनी तो हमें भी पड़ चुकी है कि हम तेजस्वी को भी हरा देंगे, हम tejpratap को भी हरा देंगे, हमारी बेटी सबको जीत जाएगी, या फिर chandrika rai को अलग फैसला ले सकते थे।
हम्म।
लेकिन क्या हुआ कि इसके लिए तेजस्वी ने पहले से प्लानिंग शुरू कर दी। तेजस्वी ने क्या किया कि रघुवंश सिंह के जीवित रहते ही उन्होंने रामा सिंह की एंट्री कराने की पूरी तैयारी कर ली कि राजद में आ रहे हैं, जिस पर नाराज होते हुए रघुवंश बाबू ने चिट्ठी भी लिखी और उन्होंने यह भी नोटिस दे दिया कि मैं राजद के उपाध्यक्ष पद से इस्तीफा दे रहा हूँ।
रामा सिंह, हाँ, चिट्ठी भी लिखा। हम्म।
इसके बाद जाकर वो बीमार भी पड़ गए, अब खैर इस दुनिया में नहीं भी हैं। तो इसके कारण क्या हुआ कि रामा सिंह भी रघुवंश बाबू पर हमला बोले थे। उन्होंने कहा था कि रघुवंश बाबू पता नहीं मुझसे चिढ़ते क्यों हैं, लेकिन जब भी उन्होंने मेरे से मुकाबला किया, चुनाव लड़ा मेरे खिलाफ, वो हार गए।
हम्म, हम्म।
इसके बदले में उन्होंने मेरे ऊपर कई केस भी किए हैं, कई तरह की बातें उन्होंने कही। तो तेजस्वी को यह लगा कि रघुवंश सिंह जिस पड़ाव पर हैं वहाँ शायद उनकी सियासत ढल रही थी, लेकिन वैशाली की जनता के दिलों में अब भी वो राज करते हैं। तो इस वजह से tejashwi yadav को यह लगा कि रघुवंश सिंह चुनाव में तब्दील नहीं कर पा रहे, नतीजे में तब्दील नहीं हो पा रहे हैं, लेकिन रामा सिंह जब भी लड़ रहे थे तो जीत रहे थे।
तो जीत रहे थे,
तो यानी उनका वोट बैंक जो है इंटैक्ट है, उनको ये लगा। तो हाँ कि एक राजपूत वोट बैंक कम से कम इंटैक्ट रहे, वो साथ आए तो तेजस्वी को वो फायदा मिल सकता था।
मतलब हाथ चाहिए उनका एक सर पर। जी।
इन्होंने ये तैयारी इसलिए की थी कि अगर वहाँ से अगर ऐश्वर्या राय खड़ी हो जाती हैं तो यादव वोट अगर बंटने लगता है तो ऐसे परिस्थिति में क्यों ना हम राजपूत वोट बैंक को साध लें, डबल बेनिफिट के साथ, रघुवंश बाबू के समर्थकों के साथ, रमा सिंह के समर्थकों के साथ।
हाँ। रमा सिंह के
हालांकि रघुवंश बाबू ने बगावत कर दी थी और रमा सिंह ने यह आश्वासन दिया कि हम आपको जिताने में पूरा सहयोग करेंगे, लेकिन देखिए रमा सिंह अब जो भी करेंगे वो अलग बात है। रमा सिंह की पत्नी को भी टिकट मिला है, वो महनार से खड़ी हो रही हैं, तो इनको गिफ्ट तो मिला ही है, बाकी बदले में Raghopur में तेजस्वी का सहयोग चाहिए, तेजस्वी को भी सहयोग करना है, ये पूरी तैयारी होगी।
हम्म हम्म से खड़ी हो रही
तो tejashwi yadav ने Raghopur इस बार चुना है, तो उनके खिलाफ जो उम्मीदवार हैं सतीश दुबे, लगातार तीन बार से किस्मत आजमा रहे हैं और सतीश दुबे को ये माना जा रहा है कि मजबूत कैंडिडेट हैं। हालांकि tejashwi yadav एक बड़े चेहरे के रूप में जाने जाते हैं, तो शायद ही जनता जो है जल्दी रिस्क लेगी। मेरे ख्याल से लगता है tejashwi yadav यह सीट निकाल ले जाएंगे, जीत भी सकते हैं क्योंकि बड़े चेहरे के रूप में जाने जाते हैं अब बिहार में कम से कम।
जी जी। Parsa सीट के ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि ऐश्वर्या राय की ही कज़न जो हैं करिश्मा राय, कुछ दिन पहले ही उन्होंने पार्टी की मेंबरशिप ली है, तो ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि शायद इस बार पारिवारिक कलेश के कारण जो तेजस्वी हैं वो वहाँ पर करिश्मा को अपने उम्मीदवार के रूप में पेश कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ देखने को नहीं आ रहा है। फिर भी Parsa सीट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है chandrika rai के लिए और काफ़ी वो मजबूत उम्मीदवार भी हैं, तो Parsa सीट का भी क्या है, वो क्यों नहीं लड़ रही हैं इस बार, और पार्टी की तरफ से अभी तक कुछ भी ऐसा नहीं आया कि करिश्मा राय भी कुछ एक्टिव हैं इस बार?
अब क्यों देखिए, करिश्मा राय की आपने बात जो की है तो इसमें सबसे पहले chandrika rai की आप बात कर लीजिए। हर जगह chandrika rai कह रहे थे कि ऐश्वर्या राय जाएंगी और tejpratap तेजस्वी को हरा देंगी, तो तेज, tejpratap तेजस्वी क्या करें, तो उन्होंने करिश्मा राय का विकल्प निकाला कि भैया साली जी आएंगी हमारे साथ तो जो है हम इनको जवाब देंगे। तो जब ये फार्मूला तैयार हुआ तो ऐसा लग रहा था कि अब कोई ना कुछ हो चाहे नहीं हो, chandrika rai के खिलाफ जो है हम करिश्मा राय को उतार ही देंगे मैदान में। लेकिन सियासी समीकरण बदलते हैं, मूड बदलता है और कई बातों का ध्यान रखा जाता है टिकट देते वक्त। तो उन्हें लगा होगा कि कितना भी होगा करिश्मा राय एक नई चेहरे के रूप में है और इनका भी जनाधार बनाना, इनका मेहनत करना बहुत मुश्किल होगा। तो इस वजह से chandrika rai मैदान में तो उतर गए जदयू से, तो जदयू में चले गए, तो उनके खिलाफ जो है करिश्मा राय को नहीं दे करके छोटे लाल राय को दिया गया।
छोटे लाल राय
और छोटे लाल राय कोई कमज़ोर कैंडिडेट तो है नहीं और ना ही chandrika rai कमज़ोर कैंडिडेट हैं, दोनों ने एक दूसरे को एक एक बार हराया है।
हम्म 2010 में
2010 में छोटे लाल राय उस वक्त जदयू में थे और इन्होंने chandrika rai को हरा दिया था, और 2015 में जब वो लोजपा में चले गए तो इन्होंने उनको हरा दिया।
हरा दिया था, हरा दिया
तो पार्टी भी कहीं ना कहीं मायने तो रखता ही है। और ऐसे में आप देखिए छोटे लाल राय इस बार फिर से मैदान में है, लेकिन अब वो राष्ट्रीय जनता दल में चले गए हैं।
बिल्कुल।
तो अब एक दूसरे को काटने के लिए हमने क्या कहा, कई समीकरणों को देखा जाता है कि ग्राउंड पे कितनी पकड़ है, जनाधार क्या है। तो छोटे लाल राय का भी जनाधार वहाँ मजबूत है Parsa में। तो ऐसे में chandrika rai की राहें उतनी आसान होंगी, ये कहना बहुत ये है, मुश्किल है। और ये आप समझ के चलिए कि chandrika rai वर्सेस छोटेलाल राय का मुकाबला दिलचस्प होने जा रहा है, क्योंकि एक दूसरे के अदल बदल दल में थे। अब राजद वाले जदयू में, जदयू वाले राजद में, ये पूरा सिचुएशन हो गया है। और करिश्मा राय को इस वजह से भी नहीं उतारा गया क्योंकि बुरी हार हो जाती तो ये भी कोई फायदा नहीं है। कांटे की टक्कर हो तो मुकाबला दिलचस्प लगता है।
यानी कि सभी जितने भी कयास थे सब धरे के धरे रह गए। सब कुछ बहुत सिंपल सा दिख रहा है, लग रहा है जैसे तेज, तेज तेजस्वी और tejpratap पलड़ा झाड़ चुके हैं, उनको कोई मतलब नहीं है, उन्होंने डायरेक्ट mahua सीट से अपना पीछा छुड़ा लिया था। और ये सारी चीज़ें समझ में आ रही है कि अब शायद दोस्ती भी हो सकती है अब, क्योंकि पॉलिटिक्स में कोई जंग तो नहीं दिख रहा है।
अब देखिए, हम लोग कहते हैं ना कि सियासत में जंग की बात, सियासत में कितना भी गंदा वाला जंग हो, युद्ध जैसे हालात हों, लेकिन आप देखेंगे साल दस साल पंद्रह साल बाद वो जंग खत्म होता है, फिर लोग दल बदलते हैं।
बिल्कुल।
अभी हम लोग जो चर्चा करें तो कई दल इधर के उधर, उधर के इधर किए हुए हैं, तो कहीं ना कहीं जब दोस्ती हो सकती है तो ये तो परिवार है और वो समझी हैं, वो भले ही जदयू में चले गए हैं, वो ऐश्वर्या उनकी पत्नी ही है, तलाक अभी तक हुआ नहीं है, मामला कोर्ट में है।
हाँ, हाँ। हुआ नहीं है, कोर्ट में ही है।
तो जब ये रास्ते अपनाए गए कि हम एक दूसरे पे हमला नहीं कर रहे हैं, कैंडिडेट नहीं उतार रहे हैं, तो आगे कुछ ही संभव हो सकता है। परिवार में दिल मिलते हैं, दिल पिघलते हैं, रिश्ते फिर बन जाते हैं, यही है।
तो ये थे हमारे समीकरण, हमारी बातें इन चारों प्रमुख सीटों पर और पारिवारिक कलह जो होने वाला था उन सभी पे हम लोग हम लोगों ने बात की। आपको ऐसे ही और भी डिस्कशंस के साथ हम मिलते रहेंगे। तब तक के लिए आपसे विदा लूँगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।